Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो Next24Hours आपके कैसे रहने वाले हैं वो देखेंगे। यहाँ पर मेरे पास हैं तीन पाइल्स, तो आप एक पाइल, दो पाइल्स को चूज कर सकते हो या फिर आप पूरी रीडिंग को भी देख सकते हो एज ए गाइडेंस। यहाँ पर फर्स्ट वन है लिलीज एम्पथी, सेकंड वन है ड्रैगन स्ट्रेंथ और थर्ड वन है चाइल्ड चिल्ड्रन। <laughs> तो इंट्यूटिवली पिक कर लीजिए, पॉज कर लीजिए वीडियो को, समय लीजिए अपना, और मैं मिलती हूँ आप लोगों को आपके टाइम स्टैम्प्स पर। हाय Pile 1, तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है तो देख लेते हैं Next24Hours आपके कैसे होने वाले हैं। लिलीज जो है एम्पथी ये दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं आप बहुत खिले खिले रहोगे <laughs> फूलों की तरह, एक स्माइल रहेगी आपके फेस पर और एक पॉजिटिव एनर्जी रहेगी और बहुत ज़्यादा आप यू नो काइंड काइंडनेस में रहोगे, एम्पथी, प्यार में, लव में, केयर में की भावना में आप रहने वाले हो। जो होती है ना कि यू नो काम और अ, बिल्कुल लविंग एंड केयरिंग वाली, अ, खुद के लिए भी सबके लिए एक दया भावना के साथ आपका Next24Hours होने वाले हैं। बहुत पीसफुल और बहुत काम से भरे हुए हैं। यहाँ पर है द हायरोफेंट, ये दिखा रहा है कि हायरोफेंट की एनर्जी ये दिखा रही है किसी ना किसी असेंडेंट मास्टर की एनर्जी के साथ आप कनेक्ट हो पा रहे हो Next24Hours में, जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा यू नो सरेंडर की भावना रहेगी आपको कि uh, एक तरह के चेंजेस, जो फाइव नंबर होता है चेंजेस लेके आना, तो किसी तरह की असेंडेंट मास्टर का कनेक्शन है यहाँ पर जो आपको प्रेरित कर रहे हैं, इंस्पायर कर रहे हैं कुछ ना कुछ लाइफ में चेंज लेके आने के लिए, और वो आप उस चेंज को लेकर भी आओगे, यू नो सरेंडर कर रहे हो यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि आप रेजिस्ट करोगे, यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आप सरेंडर कर रहे हो अपने असेंडेंट मास्टर्स को, और आप इस चेंज को लाने में हेल्प करोगे अपने आप की जब आप सरेंडर करते हो। और साथ में यहाँ पे मुझे ये भी लग रहा है कि कॉन्टिन्यूसली आपको कोई गाइडेंस मिलती रहेगी, इंट्यूशन से आपको पूरी तरह से आप इंट्यूशन से कनेक्टेड रहोगे और कॉन्टिन्यूसली आपको मैसेजेस और गाइडेंस रिसीव होती रहेगी जो आपको हेल्प करेगी इस चेंज को लाने के लिए। यहाँ पर मुझे ये भी लग रहा है कि आपके एनर्जेटिकली भी कहीं ना कहीं चेंजेस आ रही हैं, तो अगर आप You know कहीं से भी किसी तरह की भी चेंज चाहते थे, किसी एक स्पेसिफिक पार्ट हो सकता है आपका लाइफ का, या कुछ you know अपनी पर्सनल ग्रोथ हो सकती है आपकी, या कहीं पर भी वो चेंज लेके आने के लिए आप रेडी हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पे आप सरेंडर कर रहे हो। सरेंडर कर रहे हो, जो भी असेंडेड मास्टर, जो आपकी स्पिरिचुअल टीम जो एक्टिव रहेगी, वो आपको जो करने के लिए गाइडेंस, मैसेजेस, आइडियाज, इंस्पिरेशन जो दे रही है, आपको उसको सुन भी पाओगे और आप उसके लिए एक्शन भी ले पाओगे। यहाँ पर जस्टिस का कार्ड दोनों देख सकते हो आप, मेजर अरकाना है, तो Next24Hours आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जस्टिस कार्ड यहाँ पे बैलेंस की बात करता है कि बैलेंस लेके आना। तो अगर किसी जगह पे आप बैलेंस नहीं क्रिएट कर पा रहे थे, सपोज आपको अपने लिए आप बहुत सारी चीज़ें आपकी लिस्ट में थी, बहुत सारे काम आपके लिस्ट में थे कि मुझे ये करना है वो करना है, तो लेकिन आप समय नहीं निकाल पा रहे थे, या तो आप फिर या समय नहीं था या आप में एनर्जी नहीं बचती थी, तो कहीं ना कहीं आपको ये जो चेंजेस लेके आ रहे हो उसके लिए आपको समय भी निकल निकाल पाओगे। You know जो भी काम करना चाहते हो, अकम्प्लिश करना चाहते हो या कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हो, उसके लिए आपके पास टाइम भी होगा। और यहाँ पर मुझे सेल्फ लव भी लग रहा है, अगर आराम करना, रेस्ट करना जब भी आपका दिल करे तो यहाँ पे उसके लिए भी जस्टिस है कि आप अपनी भी केयर कर पाओगे और अपने काम के लिए या जो भी आपके कामों पर आप ध्यान देना चाहते थे, चाहे वो क्लीनिंग ही क्यों ना हो घर की, या प्लस जो आपका कोई और काम बचे हुए थे जहाँ के लिए आपको टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो वो भी आप बैलेंस कर पाओगे Next24Hours में। और यहाँ पे मुझे कुछ लग रहा है कि कुछ नया आप इस चेंज को लाने के लिए कुछ नया भी स्टार्ट कर सकते हो, इनिशिएट कर सकते हो। यहाँ पर आप फील करोगे आर्केंजल माइकल की एनर्जी आपके अराउंड है इस 11 से, और साथ में आपको कहीं ना कहीं ये रिपीटेड नंबर्स 555, 1111 भी नजर आ सकते हैं। आपकी कहीं ना कहीं इंट्यूशन भी हाई हो रही है, आप किसी ना किसी तरह की विजडम से कनेक्ट हो रहे हो, तो वो ध्यान देना आपका जरूरी है। इसलिए आपको टाइम भी दिया जा रहा है ताकि आप थोड़ा काम रह सके। सारी एनर्जीज आपकी फेवरेबल है, ये एनर्जी आपकी फेवर में, ताकि आप जो हो रहा है ना, जो ट्रांसफॉर्मेशन या जो चेंजेस हो रही हैं उसके ऊपर आप काम कर सके, उसके साथ फ्लो में रह सके, उसके सरेंडर कर सके, और वो ईजिली आपका ये समय जो ट्रांसफॉर्मेशन का है ईजिली आप निकाल सके और साथ में आप स्टिल बैलेंस में रह सके, राइट। तो यहाँ पर है आप लोगों के लिए Krishna message, believe in your infinite potential, your only limitations are those you set upon yourself. तो किसी भी चीज के लिए अपने आप को लिमिट मत कीजिए। सपोज अगर आपको कोई इंट्यूटिव मैसेज है, आपको ये करना है, तो अपने आप को लिमिट मत कीजिए, उन्हें नहीं कैसे होगा, आ, कैसे कर पाऊंगी या कर पाऊंगा।
उसको सोच के, ऐसा सोच कर लिमिट मत कीजिए। जो भी आपको करने के लिए आपकी स्पिरिचुअल टीम बोल रही है, आप वो कर सकते हो। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है और फेथ करना है यहाँ पे। फेथ बेसिकली you know जब हम लोग सरेंडर करते हैं तो सरेंडर भी इसी भाव से करते हैं कि आप फेथ कर रहे हो अपनी स्पिरिचुअल टीम पे। आपके लिए तीन ज़रूरी मैसेजेस क्या हो सकते हैं आपके Next24Hours के लिए? चैनल मैसेजेस मैं वो निकाल रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे यही बोला गया है। <laughs> तो मैं भी अपनी स्पिरिचुअल टीम की बात सुन रही हूँ, मान रही हूँ। <laughs> तो तीन मैसेज निकालेंगे हम लोग। फन डे, जो मैंने बोला कि एक बड़ी पीसफुल काम उसमें रहेगा। फन डे अपने आप हो जाएगा जब आप समय निकाल पाओगे, सब कुछ बैलेंस क्रिएट कर पाओगे हर एक चीज का। शेयर योर टैलेंट्स, तो किसी तरह का आपको अगर आप शेयर कर सकते हो अपने टैलेंट्स को, गाइडेंस आप भी किसी को दे सकते हो गाइडेंस, जो आपको कोई गाइडेंस रिसीव हो रही है वो आप लोगों को भी हेल्प कर सकते हो। यहाँ पे है किसी बात का ट्रुथ है यहाँ पर, तो ये आप देख सकते हो तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर फन डे यानी कि अगर प्रेजेंट मोमेंट में रहोगे, स्माइल करते रहोगे, हैप्पी रहोगे, तो क्या होगा कि आप जो भी मैसेजेस आपको आ रहे हैं वो रिसीव हो जाएँगे बड़े अच्छे से और आप फेथ भी कर पाओगे। जब हैप्पी उसमें रहेंगे तो हाई वाइब्रेशन में रहेंगे, इंजॉय भी करेंगे प्रेजेंट मोमेंट को और साथ में आ, जो भी गाइडेंस आ रही है उसको रिसीव भी कर पाएँगे, यू नो कनेक्शन, वो अलाइनमेंट में रहना। और यहाँ पे शेयर योर टैलेंट, जैसे मैंने बोला कि कुछ नया इनिशिएट कर सकते हो, कुछ भी जो नया चे, वो कर रहे हो, चेंज लेके आ रहे हो, या फिर कुछ गाइडेंस आपको रिसीव हो रही है तो वो गाइडेंस आप किसी के साथ यहाँ पे शेयर कीजिए, राइट। या कुछ भी हो सकता है, आपका कोई क्रिएटिव पैशन भी हो सकता है। यहाँ पे ट्रुथ है तो किसी बात के लिए, किसी चीज़ का भी ट्रुथ आपके सामने आ सकता है। अपनी जो ये ट्रांसफॉर्मेशन, आपकी ट्रू सेल्फ के, आपकी ट्रू सेल्फ कैसी है वो ट्रुथ आपके सामने, किसी भी चीज़ का जो है ये ट्रुथ आपके सामने आ सकता है। तो ये थी आपकी reading. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you so much and have a blissful day. Bye for now. Hi pile two, तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है तो देख लेते हैं कि Next24Hours आपके कैसे होने वाले हैं, कैसी रहेंगी एनर्जीज। और मैं निकालूँगी आप लोगों के लिए तीन चैनल मैसेजेस। यहाँ पर ड्रैगन स्ट्रेंथ ये दिखा रहा है आप काफ़ी हाई वाइब्रेशन में रहने वाले हो Next24Hours में, और साथ में आप पावर में रहोगे, स्ट्रांग रहोगे। मस्कुलाइन यहाँ पे लग रही है मुझे, एक्शन, यू नो रेडी, जो भी आप करना चाहोगे, काफ़ी सारी एक्शन, काफ़ी सारी कामों को कंप्लीट कर सकते हो, अकम्प्लिश कर सकते हो। इस वर्ल्ड कार्ड भी है यहाँ पर, जो भी आप करना चाह रहे हो यहाँ पर, तो पूरे स्ट्रेंथ के साथ पूरी पावर रहेगी, मस्कुलिन उसमें रहोगे आप एनर्जी में, या बैलेंस्ड एनर्जी में रहोगे। यहाँ पर दोनों ही हैं टू ऑफ चैलिसेस से।
जो ये दिखा रहे हैं मुझे टू ऑफ चैलिसेस से कि आप अलाइनमेंट में रहोगे, प्रॉपर बैलेंस में रहोगे अपने फेमिनाइन और मस्कुलाइन के साथ, और you know अपने आप में ही मस्ती में रहना, डांस करना, सिंगिंग करना, तो कहीं ना कहीं ये हंसता हुआ खेलता हुआ आपका Next24Hours होंगे। बहुत यू नो अपने आप में इंजॉय, अपने आप में खुश रहना, हैप्पी कंटेंट फील करोगे आप। uh, ये आपके अपनी पार्टनर के साथ भी, सोलमेट के साथ भी आप अच्छा समय बिता सकते हो। पर मुझे ये लग रहा है कि आप काम करते हुए यू नो डांस कर रहे हो, <laughs> गाना गा रहे हो, तो इस तरह का मौसम, म्यूज़िक को सुन रहे हो, तो उस वजह से आप पूरी तरह अपने आप में मगन हो, ये मुझे नज़र आ रहा है। एट ऑफ वॉन्ड से यहाँ पर काफ़ी सारे मैसेजेस की एक्सचेंज है, फ़ोन कॉल, मैसेजेस आ रहे हैं आपकी तरफ। ये मुझे लगता है कि ऑनलाइन शायद आप वीडियोस को सुन रहे हो, वॉच कर रहे हो, या फिर आ, अपने फ्रेंड्स के साथ आपकी बातें हो सकती हैं। यहाँ पर मुझे लग रहा है कि कुछ मैसेजेस ऐसे भी होंगे जो आपको बड़े शॉकिंग लगेंगे। शॉकिंग बैड वे में नहीं मैं बोल रही हूँ, शॉकिंग सरप्राइजिंग वे में बोल रही हूँ कि सरप्राइजिंग होंगे आपके लिए कि आप बोलोगे अच्छा ऐसा भी हुआ है या ऐसा हो सकता है। तो आप देख रहे हो यहाँ पर उस पर्सन का फेस तो बड़ा एकदम से सरप्राइजिंग नज़र आ रहा है, राइट। तो किस कोई इस तरह का मैसेज आपको ऑनलाइन सुनने को मिल सकता है। आप वीडियोस की कोई वॉच कर सकते हो या होरोस्कोप से सुनने को मिल सकता है, या इस वीडियो से आपको मिल रहा है मैसेज कि आपको बहुत सारे मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं और कुछ मैसेजेस आपके लिए बहुत सरप्राइजिंग हो सकते हैं इन अ गुड वे कि आप हैरान हो जाओ, अच्छा ऐसा भी हो रहा है। कुछ मैसेजेस आपको बता सकते हैं कि ये जो आपका साइकिल है, एट नंबर जो है, काफ़ी सारे साइकिल्स लेके आता है। न्यूमरोलॉजी जो नंबर होता है एट, तो इस पैटर्न से आप कैसे कंप्लीशन पे तक पहुँच गए हो, किस तरह से आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, ये इस तरह के भी मैसेजेस आप रिसीव कर सकते हो। या किस तरह से ये साइकिल कंप्लीट हो रहा है आपकी लाइफ में, आपके सामने ये किस तरह से मैसेजेस अनफोल्ड हो रहे हैं, किस तरह से एक मिरेकुलस वे में ये धीरे धीरे जो आप चाह रहे थे, आपकी विश फुलफिलमेंट या आपकी स्पिरिचुअल किस तरह से ग्रोथ हो रही है, किस तरह से आप खिल रहे हो, किस तरह से आप ग्लो कर रहे हो और किस तरह से ट्रांस ट्रांसफॉर्म हो रहे हो, ये सब तरह के बहुत ज़्यादा किसी तरह से आपको सरप्राइज करेंगे मैसेज, या खुद में आप ये फील कर पाओगे इस Next24Hours में, जो कि है बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी, जिस वजह से ही आप ये हाई वाइब्रेशन फील कर पा रहे हो, क्योंकि आप खुद इस ट्रांसफॉर्मेशन में अपने आप की हेल्प कर रहे हो। द वर्ल्ड कार्ड के साथ आप कहीं ना कहीं अपनी ब्यूटी के ऊपर काम कर सकते हो Next24Hours में। यू नो सलून जाना, अपनी मसाज के लिए जाना, किसी भी तरह से ये अपने बालों की केयर करनी, अपने फेस की, स्किन की, तो कहीं ना कहीं आप अपने ऊपर भी अपने आप को सजाने संवारने में भी Next24Hours ध्यान दे रहे हो। हो सकता है कि आपको किसी पार्टी में जाना है, कोई सेलिब्रेशन है, कोई बर्थडे है, तो ये भी पॉसिबल है। इस वजह से आप you know या वैसे ही आप बहुत खुश हो, इस वजह से आप अपने आप को you know boost कर रहे हो, अपने आप को पैम्पर कर रहे हो, मुझे वो भी लग रहा है। बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है, मैं सच में कहूँ तो मेरे खुद के फेस पे एक स्माइल है जब मैं इस रीडिंग को कर रही हूँ। Next24Hours में आप बहुत चमकने वाले हो और बहुत ज़्यादा you know मस्ती मस्ती भरा दिन होने वाला है आपका। कृष्णा मैसेज आप लोगों के लिए ये है कि प्रेयर्स जब हम लोग करते हैं तब आंसर नहीं की जाती, लेकिन जब you know surrender कर देते हैं या फेथ रखते हैं या हम लोग मैनिफेस्ट करने के बाद you know जब हम लोग कोई रेजिस्टेंस नहीं दिखाते तो अपने आप वो प्रेयर्स जो हैं आपकी सुनी जाती हैं और वो अपने आप आपकी ब्लेसिंग्स जो हैं आपकी तरफ आती हैं। तो कहीं ना कहीं ये हो सकता है कि आपने इस कंप्लीशन के लिए या अपने इस ग्लो अप के लिए या आप जो भी है इस, इस फन डे के लिए, इस मैसेजेस के लिए आपने बहुत देर से वेट की है, प्रेयर्स किए हैं, तो वो आंसर्स आपको रिसीव हो रहे हैं। या इस पावर के लिए, स्ट्रेंथ के लिए, जो हेल्थ भी मुझे अच्छी नज़र आ रही है आपकी पाइल टू, तो जिस चीज़ के भी लिए आपने प्रेयर करी है वो आपकी सुनी जा रही हैं और वो आपके ब्लेसिंग के रूप में किसी न किसी रूप में आपकी लाइफ में आ रही हैं। <laughs> तो देख लेते हैं। ओ, मैंने थ्री मैसेजेस निकाले, उसमें से वाइटलिटी, जैसे मैंने बोला, बड़ा हेल्दी, हेल्थ वाइज भी अच्छा दिन होगा, पावर में रहोगे आप, स्ट्रेंथ में रहोगे, तो ये वाइटलिटी उसी को दिखाता है। You know happy healthy feel करना, जब आप हेल्दी फील करते हो, हाई वाइब्रेशन, इस एनर्जी को, इस पावर को फील करते हो कि आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, that is a vitality. <laughs> तो दो मैसेज और ले लेते हैं पाइल टू आप लोगों के लिए। आ, वैसे आप लोगों के लिए थ्री निकल आए। चक्रा क्लियरिंग, डी क्लटर, तो काफ़ी आप क्लीनिंग, जैसे मैंने बोला कि कुछ अकम्प्लिश कर सकते हो या जो करना चाहोगे वो कर सकते हो, कि आप पावर में रहोगे, आप स्ट्रेंथ आपकी रहेगी। न्यू पर्सन की एनर्जी है यहाँ पर, तो शायद न्यू पर्सन आपकी तरफ आ रहा है या मैसेजेस आ रहे हैं जहाँ से आप मैसेजेस को रिसीव कर रहे हो, ये भी पॉसिबल है। तो यहाँ पर है बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी, तो कहीं ना कहीं आप क्लीनिंग कर रहे हो, जिस वजह से आप अपने आप को पैम्पर भी करने जा रहे हो, <laughs> घर को क्लीन करके आप खुद के लिए समय निकाल रहे हो। तो ये थी Next24Hours की energy. Thank you, thank you, thank you so much for watching pile two. Personal reading के लिए, टैरो सीखने के लिए आप कभी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you, thank you so much for watching and have a blissful day. Bye for now. Hi pile three, तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है तो देख लेते हैं कि Next24Hours आपके कैसे होने वाले हैं। तो यहाँ पर मुझे ये लग रहा है कि आप जो है अपने बच्चों की एनर्जी से कनेक्टेड रहेंगे, बच्चों के बारे में सोचना, कुछ प्लानिंग करना, अपनी चाइल्ड किसी तरह की मेमोरीज के साथ जुड़ना, अपनी चाइल्डहुड मेमोरीज के साथ जुड़ना, बच्चों के चाइल्डहुड की मेमोरीज के साथ जुड़ना, या फिर यहाँ पर बच्चों के साथ कुछ इंजॉय कर सकते हो, एक्टिविटीज़ कर सकते हो, कुछ इंट्रैक्शन हो सकती है यहाँ पर, पॉजिटिव इंट्रैक्शन बच्चों के साथ। और साथ में मुझे ये भी लग रहा है किसी ना किसी चाइल्डहुड हॉबी से जो आप बचपन में कनेक्टेड थे किसी तरह की ऐसी एक्टिविटी से चाइल्डहुड की, उससे भी आप कनेक्ट हो सकते हो। इसलिए यहाँ पे बच्चों की एनर्जी है यहाँ पर Next24Hours के लिए। और कहीं ना कहीं बच्चों जैसा, you know, बच्चों जैसी एनर्जी में खिलखिला के हंसना, you know, मस्त रहना, कोई टेंशन नहीं लेनी, उस तरह की भी मुझे एनर्जी लग रही है। यहाँ पे टेन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी ये दिखा रही है कि इस एनर्जी की वजह से आप बहुत ना टेंशन रिलीज कर रहे हो, ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग, बहुत कुछ सोचना, माइंड में रहना, बहुत सारी थॉट्स को लेके चलते रहना, पास्ट के बारे में सोच रहे रहना। यहाँ पर फुल मून की एनर्जी है, तो फुल मून आ रहा है तो फुल मून की वजह से भी ये आपको रिलीज करने में बहुत कुछ आप रिलीज कर पा रहे हो, जो स्पेशली थॉट प्रोसेस से आपके रिलेटेड था, जो आप हमेशा से ही थिंकिंग में फंसे रहते थे ना, सोच में फंसे रहते थे, वो काफ़ी कुछ आप रिलीज कर पा रहे हो। और इसमें जो है ना आपके एंसेस्टर्स बहुत हेल्प कर रहे हैं। यहाँ पे जो ये टेन ऑफ स्वॉर्ड्स है ना, इस कार्ड में ये ना व्हील ऑफ फॉर्च्यून जैसा भी व्हील है यहाँ पर, जो ये दिखा रहा है कि अब आपको खुश रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो आ, बहुत यू नो अगर पेनफुल पीरियड रहा है या हार्ट ब्रेकिंग आपका साइकिल रहा है, उसमें से आप बाहर निकल रहे हो, उसको रिलीज कर रहे हो, इस एनर्जी को रिलीज कर रहे हो जो खत्म हो चुका, अगर उसी के ऊपर आप बैठे हुए थे तो उसको फाइनली आप रिलीज कर पा रहे हो। यहाँ पर हैंगमैन की एनर्जी ये बता रही है कि आप बहुत देर तक इस हैंगमैन वाली पोजीशन में रह चुके हो। सीजन बदल रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, आपको जो भी आपने सीखा इस हैंगमैन वाली पोजीशन में रहकर, जो भी गाइडेंस, जो मैसेजेस या जो भी क्लैरिटी आपको दी गई आपके पाथ के बारे में, वो आप बहुत सारी गाइडेंस, बहुत सारे क्लैरिटी आपको मिल चुकी है, बहुत सारे आइडियाज मिल रहे हैं यहाँ पर। अगेन ये फ्लावर मुझे दिखा रहा है कुछ नया करने के लिए बोलना, कुछ पनप रहा है यहाँ पे, कुछ ग्रो कर रहा है, आप देख रहे हो यहाँ पर। तो आपको उसके साथ काम करने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो भी आपको गाइडेंस या क्लैरिटी है, आपको उसके साथ एक्शन लेने की ज़रूरत है।
सरेंडर कीजिए, बी फ्लेक्सिबल। आप सरेंडर करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। जो भी आपकी न्यू बिगिनिंग है, you know 10 में 1 है, तो जो भी इस रिलीज के बाद जो आपका फ्रेश अप माइंड होना, नए नए आइडिया, क्योंकि क्लैरिटी आनी, वो बहुत कुछ आ, वो बहुत आ रही है आपको, जिसके बारे में आप बहुत सोचोगे, क्लैरिटी और एक्शन भी ले पाओगे आने वाले 24 आवर्स में। जो जो भी आपको मैसेजेस रिसीव होंगे Divine की तरफ से, Divine की तरफ से, वो आप उनकी, आ, उनके लिए काम कर पाओगे, उनके लिए एक्शन ले पाओगे, क्योंकि वो पता है आपको कि वो आपको किस लिए दिए जा रहे हैं। तो Next24Hours में आपको गाइडेंस यही है कि सरेंडर कीजिए जो आइडियाज़ आपको आ रहे हैं, सोचिए मत बहुत ज़्यादा, फिर से थॉट प्रोसेस में मत जाइए, सिर्फ एक्शन लीजिए। सपोज आपको यही करने के लिए बोला जा रहा है कि बच्चों के साथ समय बिताइए ताकि आप उन हैप्पी मोमेंट्स को दोबारा से जी सकें, या कुछ एक्टिविटी या अपने पैशन या हॉबी से जोड़िए जिससे आप, आपको ये रिलीज करने में हेल्पफुल हो, तो वो कीजिए। सरेंडर कीजिए जो भी आपको बोला जा रहा है, एक्शन लीजिए जो भी बोला जा रहा है आपको, जो भी गाइडेंस दी जा रही है। बी फ्लेक्सिबल, बी ओपन। यहाँ पे रिसेप्टिव, द हैंगमैन रिसेप्टिव उसमें भी मोड में होता है कि हाँ जो आ रहा है मैं रिसीव करने के लिए सरेंडर कर रहा हूँ, जो भी मेरे पास आ रहा है उसको रेजिस्ट नहीं करना, सो और उसके ऊपर ओवर थिंकिंग भी नहीं करनी है। Release the over thinking and act जो भी आपको मैसेजेस और गाइडेंस यहाँ पर दी जा रही है। तो Next24Hours में आपको सिंपली एक अपने, और ये भी हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं इस, ये एनर्जी आपके चाइल्डहुड से ही आपके ये बिलीव्स हैं कि होल्ड करके रखना, रिलीज नहीं करना, तो वो भी कहीं ना कहीं उस, उस उन बिलीव्स को, ओल्ड बिलीव्स को भी यार लेट गो कर रहे हो, रिलीज कर रहे हो। चाइल्डहुड की कुछ मेमोरीज हो सकती हैं जो आपके स्टक हों, उसको हील करने की ज़रूरत है आपके चाइल्डहुड को, इस वजह से आपको ये रिलीज करना है। यहाँ पे इस बार जो फुल मून है वो है भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, जो आपको रिलीज करने में हेल्पफुल होगा। आपको लोगों के लिए देख लेते हैं कृष्ण मैसेज क्या है। A joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. तो हमें ऑब्वियसली ये बिल्कुल मैसेज बिल्कुल राइट जा रहा है, क्योंकि जॉयफुल होने के लिए कहा जा रहा है, इसलिए यहाँ पे चाइल्ड की एनर्जी आपको दी जा रही है। अपने चाइल्डहुड से जुड़िए, अपने रिलीज कीजिए, अगर वहाँ से भी कुछ आपको हील करना है, रिलीज करना है। एंसेस्टर्स को बुला सकते हो आप रिलीज करने के लिए, हील करने के लिए। आर्कएंजल माइकल को बोल सकते हो कोर्ड्स को कट करने के लिए, आपको हील करने के लिए। तो यहाँ पे जितना आप जॉयफुल हार्ट से भरे रहोगे उतनी ही भी आपकी हीलिंग होगी, आपकी हेल्थ जो है बेटर होगी। तो देख लेते हैं आप लोगों के लिए Pile 3 क्या है। आ, तीन चैनल मैसेजेस मुझे गाइड किया गया है निकालने के लिए, तो वो देख लेते हैं कौन से हैं तीन आपके लिए जो इम्पोर्टेंट मैसेजेस हो सकते हैं Next24Hours के लिए, वो देख लेते हैं यहाँ पर।
फेमिनाइन एनर्जी से जुड़ने की ज़रूरत है, यानी कि लविंग, केयरिंग, अपनी इंट्यूशन से जुड़ने की ज़रूरत है। क्रिएटिव एनर्जी, इंट्यूटिव एनर्जी से जुड़ने की ज़रूरत है। डांसिंग <laughs> डेफिनेटली बच्चे जैसे। आ, एक मैसेज और देख लेते हैं। सर्विस है यहाँ पर किसी ना किसी तरह की। और यहाँ पर आप लोगों के लिए फॉर्चून कुकी message, do not miss the great opportunity ahead. तो किसी तरह की अपॉर्चुनिटी आपको आ रही है आपकी तरफ, इसलिए आपको ये रिलीज करने के लिए यहाँ पे मैसेज है कि आपको रिलीज करना है। फेमिनाइन एनर्जी में बैलेंस में आइए, क्योंकि यहाँ पे दोनों ही है, मस्कुलिन और फेमिनाइन। ओके, तो इसलिए है शायद आपको ये फिर से बैलेंस करना है अपनी फेमिनाइन के साथ, चाहे आप मस्कुलाइन हो चाहे आप फेमिनाइन हो, अपनी फेमिनाइन को बैलेंस कीजिए। डांसिंग है यहाँ पर, सर्विस है यहाँ पर। तो बहुत ब्यूटीफुल ये रीडिंग है, तो गाइडेंस मैं आपको दे चुकी हूँ। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and have a blissful day. Bye for now.